तो सबसे पहले तो मैं आपको दिखा देती हूं अपने सफेद बाल यह देखिए बहुत जादा सफेद हो गया है मेरे यह रूट से सफेध हो गए हैं तो आगे आपको बहुत ही बहतरी बेहतरीन रेमेडी मैं बताने वाली है लोडो वॉर्वाइन नमश्कार मैं हुपनी न cola निधी आप सबका विल्कम करते हूं नेधी किचे लाइप स्टॉल ह्यूंअ पहुत ही सिम्पल है अपने फेवरेट रेगुलर शैंपू में आपको बस इसे मिक्स करके लगा लेना है आपके जितने भी सफेद बाल है ना बिलकुल स्टॉप हो जाएंगे और जो हो चुके हैं सफेद बाल वो धीरे धीरे ब्लाक में चेंज होने लगेंगे दोस्तों इस रेमेडी को कोई भी इस्तमाल कर सकता है चाहे वो बच्चे हो बुढ़े हो कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाता है तो चलिए स्टार्ट करते हैं उसे पहले छोटी रेक्वेस्ट अगर चैनल पर पहली बार आएं तो प्लीज और प्लीज चाहे को सब्सक्राइब जरू कर दीजेगा पास ही दिखेगा एक चोटा सा बल बटन उसे दबाना न भूलिएगा ताकि आने वाले वीडियो उसकी जमाना जि》 फटीजेगा वीडियोग तो पहले है जगर फ़ीडियो को लाइक किजयेगा फ़ीिज दुखे लिए मिन ग्रीज ज़ोग़ है दुश्ट और है ज़्माल जोद्टे सただुगिजागा जों तो दो लेने पहले कर खिल आपको इसे नहाने पहले बनाना है एक लीं सबसे पहले यहां पर एड़न करना है कोकोनट वायल दोस्तों आरियल का तेल आपको एड़न करना है यह बहुत अच्छा सा नरीशमिंट देता है जर से मजबूत करता है साथी साथ हमारे सफेज हुए बालों को भी यह रोकता है तो एक से डेर चामच आपको ले ले लेना है अगर आप इस्तेमाल नहीं करते हैं आपको सूट नहीं करता है तो इसके जगब पर जो भी आप रेगुलर तेले इस्तेमाल करते हैं वो आप यहां पर ले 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 नेक्स हमें एड़न करना है यहां पर कैमफर यानि की कपूर कपूर दोस्तों किसी भी घर में मिल जाता है पूजा पर मल जाता है अगर नहीं है तो आप इसली इसे बाई कर सकते हैं मार्केट से दोस्तों हमें यहां पर एक टिकिया इसे लेना है और इस तरह से क्रश करके डाल देना है गर्मियों का सीजम है अभी बहुत जादा खुजली होती है बालों पर डैंडरफ हो जाता है काफी पाउडर आप सब को पता है काफी हमारे बालों के लिए वर्दान से कम नहीं है एक चमच इतना लेना है काफी पाउडर इसमें होता है कैफेटीन जो कि हमारे मलेनीन को करता है बुस्त दोस्तों काफी पाउडर जरूर इस्तमाल किया किजिए अब जो भी हेर पैक काफी पाउडर अब यहां पे आपको एड़न करना है शैंपू जो भी आप रेगुलर शैंपू इस्तमाल करते है बस आपको वही यहां पे डाल देना बहुत जादा नहीं रालना है एक चमच भी अगर आप डाले गे ना और इसे मिक्स कर दे और उसके बाद आपको नहाने करना है कि जब भी आप शैंपू करें तो इस तरह से आप शैंपू करें आप देखेगे कि आपके सफीद बाल बिलकुल डर्क कलर में आ जाएंगे और साथी साथ यह सफीद बाल जल्दी आ रहे थे ना वही पर स्टॉप हो जाएंगे और बाल तो सिल्की शानी होंगे यह तो यह थी आज की रेमेडी होप आपको पसंद आई होगी Thank you and have a nice day